सब्सक्राइब कीजिए इंफराटेक यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को दबाएए हमारी लेटस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स इंफराटेक यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो चली शुरू करते हैं इस वीडियो को लेटस गेट स्टार्टेड इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अमेजन की कोरोना वाइरस की वज़ा से अमेजन प्राइम यूट्यूब और फेस्बुक की यूजर्स अब एचेडी वीडियो नहीं देख सकेंगे कोरोना वाइरस इस समय तेजी से फैल रहा है इस वाइरस की इस्तिती को ध्यान में रख कर इंडियन गवर्मेंट ने देश की अधिकतर शहरों को लॉकडाउन कर दिया है साथी प्राइबेट कमपनी ने भी अपने करमशारियों को घर से काम करने का आदेश दिया है हलाकि लोगों के घरों में रहने के कारण नेटवर्क इंफ्रस्टक्चर बहुत दवा पड़ रहा है साथी डाटा का इस्तिमाल बहुत जादा हो रहा है तो ऐसे में बीडियो स्ट्रिमिंग कमपनी अमेजन प्राइम यूट्यूब और फेस्बुक ने अपने बीडियो क्वालिटी को टेंपररी तोर पर कम कर दिया है जिससे डाटा कम खर्च होगा और नेटवर्क इंफ्रस्टक्चर पर जोर नहीं पड़ेगा अमेजन प्राइम ने कहा यूजर्स कम बीडियो क्वालिटी के साथ देख सकेंग कंटेंट कमपनी का कहना है कि कोरोना वाइरस के कारण अधिकतर लोग अपने घर में हैं यही वज़ा है कि डाटा की खपत तेजी से बड़ी है तो ऐसे में हमारे इस कदम से टेलीकॉम कमपनिया थोड़ी रहत मिलेगी साथ ही नेटवर्क इंफ्रेस्टक्शर पर कम दवाब पड़ेगा यूट्यूब ने वीडियो क्वालिटी की कम Amazon Prime के साथ YouTube ने भी वीडियो क्वालिटी कम कर दी है अब यूजर्स इस प्लेटफॉर्म पर SD क्वालिटी के साथ वीडियो देख सेखेंगे कमपनी के मताबिक यूजर्स को 16 अपरेल तक SD क्वालिटी के साथ वीडियो देखने को मिलेगी वहीं Google की प्रवत्ता ने कहा कि हम सरकार और नेटवर्क आपरेटर्स के साथ मिलकर काम करेंगे Facebook ने वीडियो की बिटरेट को कम किया है Social Media Company Facebook ने नेटवर्क इन्फरेस्टक्चर पर बढ़ते दवाब को ध्यान में रखकर अपनी वीडियो की बिटरेट को कम कर दिया है Company का कहना है कि हमने इंडिया में Facebook और Instagram पर वीडियो की बिटरेट को कम किया है फिलाल इस वीडियो में इतना ही उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा अगर फिचर में आप इसी टाइप की और वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जोड़े रहे हमारे चैनल के साथ और अगर आपको इस उजाब से इशन देना चाहते हैं इस बीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं आपसे नई बीडियो में थैंक्स पर वाचिंग दिस बीडियो थैंक्स